बिग बॉस सीजन 14 से जुड़ी बड़ी और एक्स्प्लोजिव खबर को लेकर एक बार फिर हमाँ सभी दर्शकों के सामने हाजिर हैं बिग बॉस सीजन 14 के घर में आज होने वाला है बीबी टिकेट टू फिनाले टास का दूसरा राउंड जहाँ पर कमपीट करते वे नसर आएंगे रूबिना दिलैक और राहुल कृष्णवयद्य रूबिना दिलैक और राहुल कृष्णवयद्य दोनों चाहेंगे कि वो टिकेट to फिनाले टास को जीटकर फिनाले में पहुँचें और अपने दर्शकों को खास तोफा दें लेकिन टिकेट टू फिनाले टास का दूसरा राउंड शुरू होने से पहले राहुल किश्नवैद्य बिमार पढ़ चुके हैं राहुल किश्नवैद्य बिस्तर में है राहुल किष्ण वैद्दे के साथ ऐसा क्या हुआ कि वो बिमार पढ़ गए और किसने दी सबसे बड़ी मदद राहुल किष्ण वैद्दे की तो हम आपको बता दें यहाँ पर रुबिना दिलेक ने राहुल किष्ण वैद्दे की बड़ी मदद की है यही बात पूरे विस्तार से बताने वाले हैं आज के खास रिपोर्ट में लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथी साथ बल आइकन के घंटे को दबाना बिलकुल भी ना बुलें हम आपको बता देना चाहते हैं कि टिकेट टू फिनाले टास का दूसरा राउंड होने से पहले राहुल कृष्णवेद्य काफी ज़्यादा परेशान दिखाई देते हैं दूसरे राउंड को लेकर और पहले राउंड में निक्की तंबोली ने उनके साथ जो भी कुछ किया इस वज़े से वो काफी ज़्यादा स्ट्रेस में दिखाई देते हैं वीती रात और साथी साथ काफी परेशान होने के साथ साथ वो काफी रोते भी हैं और इसी वज़े से उनकी तव्यत खराब हो जाती है सुबह सुबह उन्हें उठने में काफी तकलीफ होती है उनका टे चाहे वो एलीगोनी हो, चाहे वो जैस्मिन बसीन हो, किसी ने भी राहुल किष्णवैद्य का साथ नहीं दिया, बल्कि रूबीना दिलाइक जो कि उनकी सबसे बड़ी दुश्मन है, राहुल किष्णवैद्य अपना सबसे बड़ा कॉमपेजिटीटर मानते हैं, उन्होंने स तो है राहुल किष्णवैद्य को दिया, बड़ी खबर इस वक्त की यही निकल कर सामने आ रही है, राहुल किष्णवैद्य कहते हैं रूबिन दिलेक से इसके बाद कि मैं ठीक हूँ, थोड़ी देर में मैं ठीक हो जाओंगा, मुझे थोड़ी बहुत दिक्कत हो रही है कल के तास के बाद, यह कहते हैं राहुल किष्णवैद्य, वेल, रूबिन दिलेक की दिलेरी, रूबिन दिलेक ने एक बार फिर दिखा दिया कि उनका दिल कितना बड़ा है, वो दोस्तों से भी प्यार करती हैं, और दुश्मनों से भी प्यार करती हैं, नफरत नहीं, आज के ख प्रुक्त रांग के साथ वेक्ट टीवी नियूस के रिपोर्ट